नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए नजर डाल लेते हैं rajasthan से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। rajasthan में हुए पेपर लीक मामलों को लेकर भजनलाल सरकार लगातार एक्शन मोड में है।
एसओजी की जांच में सामने आया कि राजधानी जयपुर के जागृति विद्या मंदिर सीनियर सेकेंडरी स्कूल से ही तीन-तीन भर्ती परीक्षाओं, कांस्टेबल, सीएचओ और हाई कोर्ट लिपिक भर्ती परीक्षा के पेपर लीक हुए थे। एक ही स्कूल से तीन-तीन बड़ी परीक्षाओं के पेपर लीक में भूमिका सामने आने के बाद अब प्रशासन ने उस पर बुलडोजर चलाने की तैयारी शुरू कर दी है। जयपुर के निवारू रोड स्थित जिस स्कूल से तीन-तीन बड़ी परीक्षाओं के पेपर लीक हुए, वो स्कूल कांग्रेस नेता मंजू शर्मा के बेटे धीरज शर्मा का है। एसओजी इन तीनों पेपर मामलों में चार्जशीट भी पेश कर चुकी है। अब नगर निगम को पत्र भेजकर स्कूल के निर्माण नक्शे को लेकर के जानकारी मांगी गई है। सूत्रों के मुताबिक राज्य सरकार के निर्देशों पर अब जल्द ही इस स्कूल पर बुलडोजर चलाया जा सकता है।
25 साल की रेप पीड़िता पर हमला करने वाले rajendrayadav को पुलिस ने मालवीय नगर इलाके से गिरफ्तार किया है।
24 फरवरी की शाम को आरोपी ने युवती और उसके भाई पर जानलेवा हमला किया था। उसने कोटपुतली बहरोड के प्रागपुरा थाने से 20 मीटर दूरी पर वारदात को अंजाम दिया था। उसके बाद वो भाग निकला। सोमवार सुबह 7 बजे वो रेलवे लाइन ट्रेन की चपेट में आ गया। उसका एक पैर कट गया और दूसरे पैर पर भी चोट लगी है। उसे लहूलुहान हालत में 7:30 बजे एसएमएस ट्रॉमा सेंटर में भर्ती करवाया गया है। डीजीपी rajasthan यूआर साहू ने बताया कि आरोपी को पकड़ने के लिए पुलिस जगह-जगह दबिश दे रही थी। जिस दौरान ये घटना हुई उस दौरान पुलिस आरोपी के पीछे नहीं थी। जीआरपी ने ट्रेन से कटने की सूचना पुलिस को दी। इसके बाद मौके पर पहुंची 108 ने घायल rajendrayadav को एसएमएस अस्पताल पहुंचाया।
डिप्टी सीएम diya kumari ने रविवार को मणिपाल अस्पताल पहुंचकर पीएनबी बैंक डकैती प्रयास को अपनी बहादुरी से विफल करने वाले एवं इस दौरान गोली लगने से घायल हुए कैशियर नरेंद्र सिंह शेखावत से मुलाकात की।
उन्होंने घायल कैशियर की हौसला अफजाई करते हुए उनकी बहादुरी एवं साहस की सराहना की। उन्होंने डॉक्टर से भी घायल कैशियर के स्वास्थ्य के संबंध में रिपोर्ट ली। उप मुख्यमंत्री ने इस दौरान घायल कैशियर नरेंद्र सिंह के परिवारजनों से भी मुलाकात की एवं उनकी भी हौसला अफजाई की। उन्होंने परिवारजनों से कहा कि घायल नरेंद्र ने बहुत बड़ी बहादुरी का परिचय देते हुए डकैतों से मुकाबला किया है और बैंक डकैती को विफल किया है। उन्होंने कहा कि सरकार की ओर से हर संभव मदद घायल नरेंद्र और उनके परिवारजनों को उपलब्ध करवाई जाएगी। इस दौरान नरेंद्र सिंह के परिवारजनों ने भी उप मुख्यमंत्री द्वारा उपलब्ध करवाई गई सहायता के लिए धन्यवाद दिया।
rajasthan में गर्मी की आहट के बीच वापस सर्द हवाओं का दौर शुरू हो गया है। मौसम परिवर्तन के चलते प्रदेश के लगभग सभी जिलों में तापमान की उठापटक जारी है।
पिछले 24 घंटे में प्रदेश का मौसम ड्राई रहा, जिसकी वजह से रात के तापमान में 1 से 2 डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हुई है। लेकिन मौसम विभाग के अनुसार अगले 1-2 दिन में प्रदेश में एक नया वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक्टिव होने के चलते बारिश का दौर शुरू हो सकता है।
मौसम विभाग के मुताबिक सोमवार व मंगलवार को इस वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की सक्रियता के चलते प्रदेश के 16 जिलों में बादलों की आवाजाही के साथ बारिश हो सकती है। दूसरा वेस्टर्न डिस्टर्बेंस 1 से 2 मार्च को एक्टिव होगा। इसमें बारिश के साथ तूफान और ओले गिरने की भी संभावना है।
लोकसभा चुनाव से पहले लोकसभा स्पीकर एवं कोटा सांसद ओम बिरला सहित भाजपा के 48 नेताओं के लिए राहत की खबर है।
सरकार ने बिरला के साथ ही पूर्व विधायक चंद्रकांता मेघवाल, भवानी सिंह राजावत, अनिल जैन एवं नरेंद्र मेघवाल के खिलाफ 10 साल पहले दर्ज मुकदमे को वापस लेने का फैसला किया है। rajasthan हाईकोर्ट से मुकदमा वापस लेने की मंजूरी के बाद राज्य सरकार की ओर से कोटा की रामगंज मंडी की एक कोर्ट में अर्जी दाखिल की गई है। इस मामले में सोमवार को कोर्ट में सुनवाई होगी। कोर्ट इस मामले में अपना फैसला भी सुना सकती है। अक्टूबर 2012 में कांग्रेस सरकार के दौरान कोटा झालावाड़ सड़क की जर्जर हालत को देखकर भाजपा नेताओं ने खैराबाद में नेशनल हाईवे पर चार घंटे चक्का जाम रखा था। उस सड़क पर मोड़क थाना पुलिस ने ओम बिरला, चंद्रकांता मेघवाल एवं भवानी सिंह राजावत सहित 48 लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया था।
rajasthan से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ Yugcharan पर। तब तक के लिए नमस्कार।